गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं आपको आपकी पाठ्य पुस्तिका का तीसरा पाठ पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है छींका छींक। बहुत समय पहले की बात है, एक गाँव में एक आदमी रहता था। उसकी बहुत मो, बहुत बड़ी मोटी और लंबी सी नाक थी। बच्चों, ये देखिए आप, इस इस आदमी की देखिए कितनी मोटी नाक है ना, और कितनी लंबी है, ठीक है। इसलिए लोग उसे बड़नक्कू कहा करते थे। तो इसलिए उसे लोग बड़ नक्कू कहते थे। बड़ नक्कू मतलब होता है बड़ी नाक वाला, ठीक है बच्चों। बड़ नक्कू को अपनी नाक इतनी पसंद थी कि वह इसकी बड़ाई किया करता था। बड़ाई मतलब होता है उसकी प्रशंसा करना, उसकी तारीफ करना। मतलब उसको अपनी नाक इतनी पसंद थी कि वह उसकी सबसे तारीफ किया करता था, ठीक है। जब भी वह किसी से मिलता तो वह हाथ मिलाने की जगह अपनी नाक आगे कर देता था। बच्चों, जब हम किसी से मिलते हैं तो अपना हाथ आगे करते हैं ना, हाथ मिलाते हैं, लेकिन वो अपनी नाक आगे कर देता था, ठीक है। एक दिन बड़नक्कू बाजार गया। पता है वहाँ उसे कौन मिला? छुटनक्कू। छुटनक्कू बच्चों वो होता है जिसकी नाक छोटी होती है। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, यहाँ एक आदमी है और इसकी नाक देखिए कितनी छोटी सी है, है ना, जो ठीक से भी नहीं दिखाई दे रही, ठीक है बच्चों। और छुटनक्कू की नाक बिल्कुल छोटी सी थी जो उसको बहुत बुरी लगती थी। बड़नक्कू को तो अपनी नाक अच्छी लगती थी, लेकिन छुटनक्कू को अपनी नाक बुरी लगती थी, जो उसको बहुत बुरी लगती थी। वह जब किसी से मिलता तो अपना चेहरा छिपाने की कोशिश करता ताकि इसकी छोटी सी नाक देखकर कोई इसका मजाक ना उड़ाए। जब छुटनुक्कू बाजार में बड़नुक्कू से मिला तो उसने सोचा, हर बार मुझे ही क्यों नाक छिपानी पड़ती है, इस बड़नक्कू को तो देखो कैसे नाक लिए फिरता है, फिरता रहता है, ठीक है। छुटनक्कू को गुस्सा आ गया। उसने जेब से खूब सारी लाल मिर्च, उसकी जेब में खूब सारी लाल मिर्च रखी थी, उसने मुट्ठी भर लाल मिर्च निकाली। जैसे ही बड़नक्कू ने अपनी आग, अपनी नाक आगे की, छुटनक्कू ने मिर्च भरे हाथ, मिर्च भरे हाथ से उसकी नाक पकड़ ली, ठीक है। बड़नक्कू छींका और छींक और जमीन पर गुलाटी खाकर छींकता रहा। हर बार जब वह छींकता तो आसपास के सब खिड़की दरवाजे खड़खड़ाकर हिल जाते थे, ठीक है बच्चों। छुटनक्कू खूब हंसा, जमीन पर लौटकर हाथ पांव उछाल उछाल कर हंसता रहा। इतना हंसा कि वह भूल ही गया कि उसके हाथों में अभी भी मिर्ची लगी हुई थी। हंसते हंसते उसने उसने अपनी ही नाक पर मिर्च वाला हाथ रख दिया। मतलब जो उसने छुटनक्कू की, बड़नक्कू की नाक पर लगाया था ना मिर्च वाला हाथ, उसने हंसते हंसते अपनी नाक पर भी वो मिर्च वाला हाथ बच्चों रख लिया, क्योंकि वो भूल गया था कि उसके हाथ में मिर्च थी।
आक छींक आक छींक, छुटनक्कू भी छींका, आक छींक आक छींक। हर बार जब उसे छींक आती तो उसका पूरा शरीर हवा में उछल जाता और बम फूटने जैसी आवाज़ आती बच्चों। छुटनुक्कू और बड़नुक्कू एक दूसरे के सामने इतनी ज़ोर से छींक रहे थे कि अचानक धड़ाम की आवाज़ आई। सबने देखा कि दोनों के सिर धड़ाम से टकरा गए थे। इतनी ज़ोर से टकराए कि उनका छींकना ही रुक गया बच्चों। ठीक है, आप सबको हँसी आ रही होगी ना इस पार्ट को पढ़ समझते हुए, है ना? छुटनुक्कू ने बड़नक्कू की तरफ़ देखा और बड़नक्कू ने छुटनुक्कू की ओर देखा। वे एक दूसरे को इतने मज़ेदार दिख रहे थे कि दोनों को हँसी आ गई। उन दोनों को ही हँसी आ गई बच्चों, ठीक है? वे इतने झटके से हंसे कि फिर से उनकी छींक शुरू हो गई और वे हँसते रहे और छींकते रहे, हँसते रहे और छींकते रहे। ठीक है बच्चों, ये थोड़ी सी हँसी है इस वाली कहानी में। तो बच्चों, इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि भगवान ने हमारी शारीरिक रचना जैसे भी की हो, हमें उसमें खुश रहना चाहिए, ठीक है? और अपने आप में बुरा महसूस नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।